शावन मास में इस वर्ष भीशन गर्मी दत्थाउमस के मारे शाहर वासों के हाल बेहाल हो रहे हैं विगत चाल पार्च दिनों से भीशन गर्मी दत्थाउमस की कारण लोगों का जीवन अस्वेस्त हो गया लेकिन शुक्रवार को इंद्रदेव शहर में महरबान हुए इंडर देव की महरबानी के चलते शुक्रवार सुभे ही आसमान में बादल छाने लगे और देखते ही देखते शहर में हलकी बुंदाबांदी का दौर शुरू हुआ हलकी बुंदाबानी के साथ शुरू हुई बरसात तोड़ी ही देर में रिम जिम बरसात में बदल गई पिसके चलते दिन भर पल पल में बरसात तथा पुहारे चलते रही किसी कारण शहर वास्यों को उमच से राहत मिली उधर थोड़ी थोड़ी देर में होती रही वर्सात के कारण बाजार में खरीदी करने वालों तथा वहां चालकों को परिशानियों का सामना करना पड़ा छेरी शेत्र में फल तता सबजी आदी बेशने वाले हाथ थेला संचालकों को भी वरसात से भीगने के लिए इधर उधर भागते हुई देखा गया उधर रुक रुक कर हुई बरसात के चल से ग्रामे शेत्रों में फसलों को काफी दहारा मिला है जिसके चलते किसानों के चहरों पर भी खुशी के भाव जलत पड़े हैं बरसात के चलते ठंडी हवाओं के कारण मौसम भी कुश्टुमा हो गया है सुबह सुबह शुरू हुई बरसात की जड़ी के कारण स्कूर आने जाने वाले बच्चों था नोकरी पेशार लोगों को अपने कारिस्तल तक पाउशने में परिशानियों का साम ना करना पड़ा उधर सुभे सुभे हुई वर्सात के बाद छावनी पाटा के बाहर कीचर से आमजन को परिशानियों का सामना करना पड़ा यहां से गुजरने वाले वाहन चाला कीचर के कार्म स्लिप हो रहे थे